नमस्ते गुडिवनिंग संपुर्ण साथियरुमा यहारलाई स्वागत्स गंडखी परदेश लिखित परिक्सा अध्बाद वितिये चरण विशयगत परिक्सामा रो यो विशयगत परिक्सामा मिले सेट वाइज नहीं डिसकॉसन गरीडाखे काशं साथ साथ ही यहारले चाएं आज सनी बार को दिन यहार को चाएं पाठे करम मा गंडखी परदेश को जुन पाठे करम चा सलेव अच्छा किसे को आ धार मा आज मिले प्रस्ण पनी यहारले पठाये को थिये 12 ओटा चाहीं साट कोईशन थियो पाठ पाठ अंख को रर को चार ओटा चाहीं दस दस अंख को चाहीं चालिस अंख बने को जम्मा मिला आये रह 100 अंख को परिक्सा को लागी मैले प्रस्ण पठाये को थिये सबजना साथी अरले दीनु भयो परिक्सा कि नाए मनुशाई परिक्सा मा सवागी उनु भाको थियो की थिये ना रिटेन को जुन कक्सा मा यहारले जुन प्रस्ण सोचा किसे मोडेल ले आज मोशीट बनाये रा पठाये को थिये तो यहारले परिक्सा चाही योड़ा समय शिमा दुई गण्टा जुन 15 मिनट चा यहार दुई गण्टा 15 मिनट को जुन समय चा क्यास लाइक खायाल गरेड़ा तपा अरले कोईशन बनाउना को लागी मेले यो प्रस्ण पठाये को थिये कि आईना तपा अरले लेक्दा खेरी यो समय शिमा भेत्र तपा इले कोईशन भ्याउना शकी डात्मु भाको शकी छाईना त्यो पनी ओड़ा टेस्टिंग हों छ 10 10 10 अंको अब 12 वर शिर्ट कोिसन अवर तपैसँग समय बनेको साथ्धी दुनी एक से 20 एक से 20 राभ्पुर मत्या वोने को एक से 35 मिनट तपा अरुषंग शंग शा त्यो एक से 35 मिनट तपा अरुषंग श्यम्या पार इले कती समय भाग्योर। प्रप कोईसर मा दीनु उन्छा रा कती समय तप आरले चाहीं long question मा दीनु पर्छा जो यह आरले चाहीं एकदम खयाल गर्णू पर्छा एकदम खयाल गर्णू पर्छा किदा भने जब संग तपाईले समय को वेवस थापना तबा टाइम ब्यानेज्मेंट लिखित मा राम्रो संग गर्णु भये न भने कोईशन छुटने संभागना तपाईको देरे उन्छा आये को कोईशन अडुपनी तपाईले छुटना सक्छा तेई बार लिखित मा एकदम समय वेवस से 25 मिनाड तपाई संग छा भने अब कती-कती मिनाड तपाईले दिनुँँँच यो मानुस 4 वडा लाम कोईशन छा भने ला मुलेखनु पर्यों बने मानुस एस को लागी तपाईले कथी मिनट चुटी आए दिनु भयो ता ला 10 चुके 40 ला 40 मिनट तपाईले लां कोईचन को लागी चुटी आउनु भयो रब बाकी को तपाईको 95 मिनट भने को के को लागी हुँँछ ता सोट कोईशन को लागी हुँँछ अब येस लाए 95 लाए 12 ले डिभायड गरनुस एईना बारा 95 ले डिभायड गरनुस कती समय तपाई को योटा कोईशन मा दिनु भयो बने तपाईले सक्णु हुँँछ त्यों प्रैक्टिस तपाई अहले बाटा गरनु पर छा अहले अहले एक्जाम दिने बेला मा एकदम प्रेसर हुँँछ तपाईले लागछ अहले कि कसर यो टाइमे बित्यो छिटो अहले समय ने था लागे नु तमानोस लगभग कती भयो 12 अर्थे चियार्न बे लगभग 8 मिनत को आरा आरी मा तपाईले योटा सोट कोईशन मा तपाई आर्थ मिनत अब तपाईले टाइमिंग एरनु योटा कोईशन माले लेखता केरी कती समय लागगो रहे चाता कती फास्ट माले हात गरनु पर्छा लेखन सीप कसरी प्रिकास गरने ता ती टाइमिंग मुल्यांकन गहर तपाईले साही समय जुन राखनु उन चल्ला आर्थ पनी फास्ट सल्छा तेशे गरी ढामरो तपाईले लेटर पनी हैंड राइटिंग पनी ढामरो उन्छा ज़ती बडिल लेखन सीप विकास उन्छा तो लेखन सीप राइटिंग ए स्किल्ड डवलाप गरना लाई सब बंदा रामरो उपाई हो बारं बार योटे कुडा केसले तापाई को फास्ट बणाऊच ए योग कुडा लाई मार्क लिखित मा सब्जेक्टिब एग्जाम मा मार्क अप्टेण गरना लाई योग कुडा अरले तापाईले ध्यान दीनु परछा कीना बने या अरले सब़ै जना साथी अरले थाचा की जुन विधियार्थिले पर्स्ट पेपर मां 100 अंक मां 40 अंक लियाई सकीएको छा वणे, 100 अंक मां याeln जुने स्टुडेंट ले 40 अंक when Landy सकीएको बलते सक्तोल सप३ुई पर्स opened sotho ऑफ स्फा नामा कीएवSt pain अब गुज़्णर बादनी अब मानुष यो तफ़ाईको कती जना साधिया रूम हुंच वहाले 22 websites मानुष माहाको 44 मार्क मात्रे आयएको छ तपानी नाम आयको छ भने यहाँ तफ़ाईको मार्क कौन छ भने यहां लिखीत बावा मात बढ़ाउणू परे नी दोसरो चरण मात तपाले मार्क रिजॉल्ट आउछ तब तबाईको competition मां marking गड़ियुँँछ। अनी तर नाम आउछ नि तबाईको नत्रयस मा तबाईले पास गरणू भो यहसमा पास गरणूरा नाम आयोला तर शकेंड पेपर मां तब मात्रे मालाई पास गरणू तछए ना मालाई बड़ी मार्क अब्जेन गर्णू छा त्यसको लागी तल लेखंशिप मा एक दम विशे जोड दिनू पर सता बागले एक दम लेखने बानीलाई बाराम बार री करेंटली रुप मा लेखी राखने रफ गरी राखने हैंटड्रायकिंग मा दियाण दिने लेखने सिस्टम अरुजुन यहाई औरले मा बताऊ छू लेकने कुड़ा अरुला यह तरीकाले लेखनूस आईना कुने पनियांसर लेखदा खेडी मार्किंग को आद आरमा लेखणूस यो कुड़ा आरू सिखाऊनू को और के चा तब आरले त्यो लेखने सहीली अरले चाई कपी टुदी कोपी दिमाण मा राकनूस रत्या गवरत्यों इसाबले उतारनू परछा रम्मो त्या गवरत लेखने वही ना लेखने बने को तब आपाईने हुँ येसको लागे हाक लाइता ओली फास्ट गरनू परने येसको लागे लेखनू परछा बाराम भार रिफीट गरनू परछा यो टेक कुड़ा लाए तब तब आरले चाई सजीलो उन्चाई ये बारा चाई एकदम लेखने बानी अईले बाटाने तब आरले चाई विकास गरनू ताकी तब आरले चाई एकजाम मा राम्रो गरना सकनू उन्चाई ना र अरू बन्दा राम्रो मार्क पन्नी अब्टेन गरना सकनू उन्छ त्यों इसा आपले तप आरले चाहिं अब अरारी को क्लास गरो मेदा यो कुरा आरला एकदम दियान दिनू अलाई साथे आरो लेकले स्टाइल मा एकदम राम्रो संगा कोईशन आम्रो संग डिफाइन शर्कुलेशन डिफाइन शर्कुलेशन शर्कुलेशन गरने को क्यो राइट सोट नॉट्स अन राइट सोट नॉट्स अन सिस्टेमिक शर्कुलेशन या अरको question योज चाहें थी हो है अब यास लाइक कोसार ही लेख रहेता circulation भ़ने को के हो रा circulation मा जुन योड़ा systemic circulation हुँँछ त्यो systemic circulation भ़ने को के होता यो question या आगले मेले दिये को थी है तो circulation भ़ने को के हो साथ यार लाइक कुने आइडिया छा What do you mean by circulation? circulation माने को के होन छा है ना circulation भ़णे को रक संचार हुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ यामरो मुटूले शरीर भ़डी सुद्धर अगर्थ जुन्शप्लाई गर छा तेस्लाइडं यामी के भच्चो था चर्कुलेशन भन्षों, है ना, आमरो चरीर को डी अक्सिजिनेटेड ब्लोड मुटू मा, मुटू मा आउश, रख त्याहा बाटब, लंग्स मा, अक्सिजिनेटेड भई, अक्सिजिनेटेड भई, भई, आटले, पंप गरी, शरीर भई, शरीर भई, अक्सिजिनेटेड, अक्सिजिनेटेड भई, पठाउनु लाई, सर्कुलेशन भनी छ, ए, सर्कुलेशन भने को केदा, आमरो शरीर मा, ज़ती पनी असुद्ध रगत हुँँच, डी अक्सिजिनेटेड भई, अक्सिजिनेटेड भई, अक्सिजिनेटेड भई, आउचा, तो, फालने गरता शा शरीर भरी हामरो शरीर को हरे शेल समझाइं पुरियाउने कारे जुन गरता ट्यस लाइने के वह निचा था शरकुलेशन वह निचा एए ता ट्यस लाइन आमी के वह वह न चा था Blood pump by heart to movement throughout the body, throughout the body is called circulation. सर्कूलेशन वाणे को के होता? हामरो मुटूले जुन ब्लोड लाई शरीर भरी फालने गर थाशा, पॉंप गरेड़ा सरीर को हरेक सेल समा जुन ब्लोड लाई पुडियाउने कारिये गर था, तेसला आमी के वन्छो ता? सर्कूलेशन वन्छाऊं। सटली रूप माया शरीप बनी तब लेखना सकना जाए, ब्लोड पॉंप बाई हर्ट टू मुवमेन्ट प्रू अर्द बडी, प्रू अर्द बडी, आमरो सरीर बडी मुटुले जुन रगत फाल छा, अईना मुटुले पंप गरेड़ा आमरो सरीर बडी जुन रगत पुडियाउच, तेसला आमी के वन्छो ता? सर्कूलेशन वन्छाऊं। यदे तब आपनो मुलिक भासा मा यदी बुझन चाहनू उन्छा बने, सब बंदा पहिले आमरो सरीर को असुद्ध रगत हरू मुटु मा जान्छ, र मुटु बाट असुद्ध रगत लंग्स मा जान्छ, र लंग्स मा गई सके पसाडी, तेहां बाट सुद्ध भएर, पे अंग मा जुन ब्लोड लाइट पुरियाऊँछ, ती प्रक्रियालाएं आमिके भण्छो ता सर्कुलेशन भण्छाँ, ये, ये, तब आपनो मुलिक एंसर रुपमा लेखनू बहयो बने, आपनो भासा मिलायर लेखनू बहयो बने, अज्ज़ तब आइले मार्ग बढ़ी ये, याद मात्राई गरेरा हुदेना भुजनू पर्छा, रापनो मुलिक उत्तर जत्ती रामरो संगल लेखनू उन्छा, जत्ती मार्ग तपाईले बढ़ी पाउने चांसेज उन्छाई, मतलब छे गरने बेक्तिलाई, यो कुडा मासू सुनू पर्यो, कि हाईना यो विज विज्यार्थी ले बुजेको छा, येस्तो मसू सुनू पर्यो, चे गरने बेक्तिले, लोक शेवाका जुन एक्सपर्ट हरू हुँँछ, जसले चे गर्च, त्यसला यो कुडाको अनुभूती उन्छा, ये विज्यार्थी ले बुजेको छा, उसले आपनो मोलिक रुपमा एंसर, कुने किताब को डेफनिशन याद मात्रे न गरेडा, उसले आपनो भासापनी प्रियोग गरेको छा, आपको ले जाने को खुडापनी एसलाइड भासारुक मा लेखेको छा, वने उनले बुजना सक्षा, बुजना बाया, तो सर्कुलेशन भने को के वता, हामरो शर जिनेटेड भाई, जब हर्ट मा आउचा, र हर्ट लेके गर्छा, ब्लोड शरीर भारी जुन पुरियाउने गर्दाछा, पंप गर्णे गर्दाछा, तो सलाइड ने के वन्छा, तो सर्कुलेशन भन्छा, रख संचार भने को बुजना भायो साथी अरले, लेकना सबना अत्मा प्रकिरिया गर्दाछा, तेसलाइड ने आमी के वन्छा, तो सर्कुलेशन भन्छाउं, तेसलाइड ने के वन्छा, तो सर्कुलेशन भन्छाईता, किलियार्चा? किलियार्चा जादे यार्ट लेकना सबना हुँचा अबाँ? सर्कुलेशन भने को, रख संचार भने को, आमरो सरीर मा भयेको असुद्ध रगत हरू मुर्ण कुडा तक आगलाई सिकाऊचु, एकदम दियान दियेरा सुन्नु अला, तेसलाइड तक पाई, सिस्टेमिक सर्कुलेशन, पल्मोनरी सर्कुलेशन, दुपई भुजनु उन्छाई, एकदम दियान दियेरा, अरको हर्ट को तक पाईले डाइग्राम पनी बनावना सकनु उन्छा, हैना हर्ट को पाईले डाइल लेखना सकनु उन्छा, योड़ा सटली रुपमाई आगलाए मयोटा, पुरा सिकाऊचु, एकदम दियान पुर्वक ले भुजनु वलाई, एकदम दियान दिनु वलाला, सुरु करो, सब बंदा पहिला यो मानुस आमरो मुट सब्सक्राइड उन्छा, है, मला किती राम्रो संगा पिक्चर बनाउना हो देना, तब आगले अज़ा आठीस्ट हुनु उन्छा, राम्रो गर्णु वला, मा बुजाउना को लागी मातरी याँ ड्रो गर्देचु, है, बुजनु भायो, आमरो मुटु मा जम्मा चेम्बर को संखिया कती ओटा हुन्छा, साथी अरले कमेंट गर्नु स्त, मुटु मा जम्मा चेम्बर को संखिया कती हुन्छा, आओ मेरी चेम्बर इन हट, मुटु मा चेम्बर को संखिया कती हो, चार ओटा हुन्छा, मनिशा चोधरी जी, ओके, योग बुजनु भयो बने तपाईले हर्ट को बारेमा पनी लेखना सकनू उन्छा, केसे गारी सिस्टेमिक सर्कुलेशन को बारेमा पनी लेखना सकनू उन्छा, अथवा पल्मोनरी सर्कुलेशन को बारेमा पनी लेखना सकनू जै, यो खुडा बुझणू भएयो बने मुटु माँ चेमबर को संख्या कती होत 4 रनजिता कुमारी या दवडि ॉक्कै मुटु माँ चेमबर को संख्या जमा कती होत 4 ओटा हुणछ कुण कुण ओ त्योपानी बनदिन स्नेक चटी साथी अरलाइ था छा वने comment गरनुस्त चारोड चेंबर अरु कुन्-कुन चा कुन्-कून चेंबर उंछा आमरो मुटुमा चेंबर को संख्यागे मा छाषारा ऌल्छाई यो चेंबर हरु को नाम खी क्ये होता comment गर हो मैं साथी अरु there are four chambers in our heart right atrium, right ventricle, left atrium, left ventricle कभिता जी कलाम सापी जी एकदम रामरो ठीक चाहे R A, R B, L A, L B ठीक चाहे आमरो मुटु माँ जमाँ चेम्बर को संग्या चाहर हुंच राइट एट्रियम, राइट बेंटरिकल लेट एट्रियम, लेट बेंटरिकल जम्माँ चेम्बर को संग्या चाही अकी हुंच का चार उने गर्द अच अब आग हामरो मुटु माँ बलाड शुद्धा अक्सिजिनेटेड हुंच की लंग्स मा हुंच बलाड शुद्धा का हुंच मुटु मा हुंच मुटु को योट्य काम हो, मुटु को योट्य काम हो, बलाड लाड श्रीण बलाड शुद्धा कां हो अब यारनुस आमरो सरीर मा यो मुटू मानुस यो मुटू या ठके यो मुटू उन्छाई ना हामरो हाथ हो यो हट बंदा तलो पाट बाट असुधा रगत ल्याउने योटा भेन ले काम गर्चा ररको भने को मुटू बंदा माथिल्लो बडी को जुन पाट चा तेहां यो भेन को नाम ओ यो तलो पाट मां öğँच आच लाई वांच इन्फेडियर भेन काबा रगत वंदमा अन्थीलो पाट जुन शो टेहला के वांच तक वांच यो भेन ले सुपेडियर भेन बाद सव सुपेडियर भेना काबा इनफेरियर रो सुपेडियर भेना काबा है न के चा बुजी राखनू भाचा नहीं साथ भीमल साइजी ठीक सा लग तो हामरो मुटू बंदा मथिलो पाट बाट असुद्ध रगत लेवने काम सुपेरियर भेना काबाको रग मुटू बंदा तल्लो पाट बाट तल्लो बडी पाट बाट असुद्ध रगत लेवने काम साही कसको हुँचा इनफेरियर भेना काबाको यहां बाट यहां को जत्ती पनी ओरगेन हरुचा तेहां बाट असुद्ध रगत यहां आयरा कलेक्शन हुँचा अले हम्रो मुटू मा एस्तो ठाल रो जस्तो ठाओ अध्वा ठाली ठाओ जुन ठाऊ मा गयर की उन्छा ता अशुद्धर अगत हरु चाहिं जम्मा उने गरदा छा कलेक्शन उने गरदा छा केसलाइक ये बन्छा ता कोरोनरी साइनस बन्छा है ता अब अब अधनुस सुपेरियर र इफेरियर भेना काभा बाट आयेको बलड मुटु को कुन ठाउमा गईरा जम्मा हुने भयो भानुस ता कुन ठाउमा आयरा जम्मा हुने भयो मुटु मा, अके बांच, शरीर भरीबाट आयेको असुद्धर अगत हरू, मुटु कोकुन ठा मा गवार अगता कोरोनरी साइनस अमा survivor कोलेक्सान हूं छै एक है चोटी राइटे ट्रियों मा जातैना, जोया जी जो यार आईजी एक चोटी आमरो राइटेटरियम मा जादेन पहिला कोरो नरी साइनस मा जम्मा आउँछा बुझनु बायो नी? पहिला कोरो नरी साइनस मा जम्मा आउँछा बुझनु बायो? कोरोनारी साइनस मा गयर जम्मा उन्छ त्यास पजाडी रगत कहा जान्छ त राइट एट्रियम मा जान्छ मुटुको कुन ठामा जान्छ त कोरोनारी साइनस बाटर रगत चाहिकुन ठामा गयर जान्छ मुटुको कुन ठामा त राइट एट्रियम मा जान्छ जब यहां बाट रगत आऊछ, औनि राइट एट्रियम जब भर छ, तेस्पचादि क्ये उन्छता? राइट एट्रियम बाट रगत का जान्छता? राइट भैंटरिकल मा जान्छता क्या बहारा जान्छा अब यो दुबे तो बंदा छा बने यो क्या बहारा जान्छा तो राइकेट्रियम राइक भेंट्रिकल को बिचमा युटा भल्ब हुन्छा राइट एट्रियम रा राइट बेंट्रिकल को बिच मा के उंच ता भाल्ब हुंच त्यो भाल्ब को नाम के होता ट्राइकस्पिट भाल्ब कुन भाल्ब होता ट्राइकस्पिट भाल्ब राइट एट्रियम राइट भें 트ीकल बीजल्प भल्व लाइक कुण भल्व भनेड़ा छिनी छा। ट्राइकऌस्पिड भल्प भन्छा। बजना बयो ट्राइकस्पिड भल्प भंछा। तीनप आ कस्प भया। जब राइट एट्रियम मा रगत आऊचा नितेश पसाडि याँ भरी सके पसाडि यो राइट एओके बन्छा ट्राइकस्पीट भाल खुल छा राइट भेंट्रिकल मा जम्मा हुँँछा याँ जम्मा हुँँछा राइट एट्रियम बाट ये भायर ब्लोड राइट भेंट्रिकल मा आऊचा ता राइट कस्पीट भाल भायर रगत राइट भेंट्रिकल मा भाड़ छा अब राइट भेंट्रिकल मा येवटा भाल भुँँछा यो भाल्ब कुन भाल्ब हो वन्नुस्त साथी अरू Anybody कुने साथी लाए थाचा Right ventricle मा यवटा अर्ध चंद्राकार आधा चांड जस्ते आधा चांड जस्ते यवटा भल भून्छा जसको नाम किये होता Pulmonary भल Very good एकदम राम्रो ललिता श्रिष्टा जी धन्सरा नेपाली जी कमला पोक्रेल जी Pulmonary भल एकदम राम्रो राजेश रजक जी ठीक छा एकदम राम्रो यो Right ventricle मा यवटा भल हुन्छा यो भल्व को नाम कि राये को छाता Pulmonary भल उन भल्व होता Pulmonary भल्व तका आलाई सोद्दीना सक्छा Pulmonary भल्व का हो Pulmonary भल्वने को Right ventricle मा हुन्छा है अब है नुश Right atrium मा बलड आयो Right atrium बाट बलड असुदर रगत चाही Right ventricle मा गोयो अब यो Right ventricle की उन्छा ता भरिशा के पसाडिया चाही खुम्चिन छा तीक चा अब यो खुम्चिदा केड़ी यहां बलड भरने बितिके के उन्छा ता यहां भये को रगत यो कुन भाल्व होता Pulmonary भाल्व हुदै Pulmonary भाल्व बाट यो रगत का जान्छा ता हामरो लंग्स मा जान्छा एए असुद्धा रगत भरिशा के पसाडिया तो क्ये उन्छा ता यहां भाट पल्मोनरी भाल्व यहां भाट पल्मोनरी भाल्व हुदै कुन आत्री होयो लंग्स मा जाने राइट वेंट्रिकल बाट पलमोनरी भाल्ब हुदाई कुन आर्ट्रित पलमोनरी आर्ट्री ये उदा पलमोनरी आर्ट्री रहेको छाई तब आरलाई ये स्वद्धिन सच बने मुटू बाट असुद्धर रगत लंक्समा कस लेले जानच तब पलमोनरी आर्ट्री लेले जानच कस लेले जाने होता पलमोनरी आर्ट्री लेले जानच मुटू बाट असुद्धर रगत लंक्समा कुण आर्ट्री लेले जानच तब पलमोनरी आर्ट्री लेले जानच यो बायो राइट लंक्स यो बायो लेट लंक्स हैदा अब यो पलमोनरी भल उदय कुण आर्ट्री लेता पलमोनरी आर्ट्री पलमोनरी भने के लंक्स हुँँच तब पलमोनरी आर्ट्री ले असुद्धर रगत लेले आयो तब लंक्समा लेले आयो अब लंक्समा की हुँँच तब ग्यास को इक्सेंज हुँँच ग्यास को इक्सेंज भना लेके ता यो असुद्धा रगत हरूले अक्सीजन क्यारी गर्षा रा अक्सीजन क्यारी गरी सके पसाडी यस लेके गर्षा ता ब्लाड अक्सीजिनेटेड बलाउचा लंग्स मा गयर रगत की हुँँचा ता अक्सीजीनेटेड हुँचा सुद्धा हुँचा अब सुद्धा यहां के भाया ता बलड सुद्धा भायो अब यहां बाट यो लंग्स बाट भेन निसकीन छा जसको नाम के होता पल्मोनरी भेन लंग्स बाट के निसकीन छा ता भेन निसकीन छा जसले के गर छा ता सुद्धा रगत लाइका आले जान छा ता सुद्धा रगत लाइका आले जान छा लेफ्ट एट्रियामा ले जान छा एदा अब लंग्स बाट मुटु मा जब रगत आऊचा भने कुन बलड वेसल ले सुधा रगत मुटु मा ले आऊचा भनुस्ता पल्मोनारी भेन लेकी पल्मोनारी आट्री ले ले जान्छा मुटु मा सुधा रगत ले जाने कसको काम हो पल्मोनारी भेन की पल्मोनारी आट्री पल्मोनारी भेन हो ठिकछा एक जणाले पल्मोनारी आट्री लेकनु बाद चा कीना हला पल्मोनरी भेन आट्रिलेत असुद्ध रगतले जादे छानी पल्मोनरी भेन उन्चाई कमलाजी ठीक्सा पीवी पल्मोनरी भेन ठीक्सा जुन असुद्ध रगत मुटु बाटा लंक्स मा गएको उन्च यहाँ बाटा अक्सिजिनेटेड वाई सुद्ध वाई पल्मोनरी भेन हुदै काहा आउचा ता काहा आउचा लेफ्ट अट्रियम मा आउचाई काहा आउचा ता यो ब्लर चाई याँ बर्चाई काहा बर्चाई लेफ्ट अट्रियम मा बर्चाई यो लेफ्ट अट्रियम मा जुन रगत आएको छाँ त्यो सुद्ध रगत हो किया सुद्ध रगत हो सुद्ध हो किया सुद्ध हो बानुसता लेफ्ट अट्रियम मा आएको ब्लड सुद्धा हुन्छा किया सुद्धा हुन्छा पियोर हुन्छा अक्सिजिनेटेर हुन्छा अब रगत के बायोता सुद्धा रगत चाहिं लेफ्ट एट्रियम मा आयो अब लेफ्ट एट्रियम बाट रगत का जानू पर्योता लेफ्ट बेंट्रिकल मा तेहीं बाय रो यो left atrium रो left ventricle को बिच माय उटा valve हुँँछ त्यो valve को नाम की होता bicuspid valve दुई ता कस्प हुँँछ तेहीं बाय रो bicuspid valve हुँँछ अत्वा mitral valve पनी भाँँछ एक्चा left atrium रो left ventricle बिच भाय को valve लाय कुण valve हुँछ अत्वा mitral valve अब यो left atrium बाटर रगत का आउने भायो bicuspid valve हुदए left ventricle मा आउने भायो है ता क्ये भायो ता left ventricle मा आउने भायो अब लेफ्ट बेंटरीकल मा की हुँछ ता बलाड भर्छ क्ये हुँछ ता left ventricle मा बलाड भरी सके पचाडी हामरो मुट्ट को चेंबर मा सब बन्दा बल्यो चेंबर कुण हो सब बन्दा भायटल लेयर चेंबर भनेर कुण चेंबर लाय भन्छ सब बन्दा strongest, thickest left ventricle हो सब बन्दा strongest, सब बन्दा बल्यो भाल्व सब बन्दा बडी काम गरने बल्व भनेको सब बन्दा strongest, सब बन्दा भायटल भनेको left ventricle होंच किना बने सब बन्दा बडी येसे लेख खुंचीनू पर छा रब बिग्रीने बनेको पनी सब बन्दा बडी येहीं बिग्रीन चाए उसनु भायट बिग्रीने बनेको पनी सब बन्दा बडी कियोंच येहीं बिग्रीने गर्द चा अब आयनुस यो लेफ्ट बेंट्रीकल मा जसदै यो राइट बेंट्रीकल मा पल्मोनरी बुल्ब थियो तेसरी नई लेफ्ट बैंट्रीकल मा पने यहटा बुल्ब हुँँँछो क्यो भल पनाम के रहेको चा यहां बाट ए ओर्ता खुल चाही यहां बाट कुन्ने भने को ए ओर्ता खुल चा तेही भाएरा यो कुन भल हुने भाए होता ए ओर्टिक भल Left ventricle मा पाइने भल्ब अने को कुन भल्ब होता Left ventricle मा पाइने भल्ब को नाम एयोर्टिक भल्ब हो अब आधनूस Left ventricle जबा जोर लेशरी खुम्चिन छ अनि यो एयोर्टिक भल्ब हुदै रगत का जान छता एयोर्टा मा हुदै अत्मा ब्रांच अफ एयोर्टा हुदै शरीर को हरे थ्रू अर्द बड़ी शरीर भडी जाने गरता छ थ्रू अर्द बड़ी शरीर को हरे अंग मा चाही के उन्छ त यो आर्च अफ एयोर्टा हुदै शरीर को हरेक अंग मा चाहिं किये उन्छा ता रगत चाहिं जाने गरता छा एदा रातियार किलियार छा बुशनु भाय की भाय ने यो बुशनु भाय हो ए फेरी बननू ओके ला एक चोड़ी अज़े ध्यान दियार सुन्नू अला ए यो पिक्चर पनी भाय होए तब आरला डायाग्राम बनाओन यदी भन्च वन्च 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 सातियोर ले कमेंट गरनू अला है तो पेजरा सातियोर ले कमेंट गरनू अला हामरो सरीर भरी को असुद्धर रगत मुटु मा लेऊने काम कसको हुँँछ ता सुपेडियर रा इनफेडियर भेना काबा हामरो सरीर भरी को असुद्धर रगत लेऊने काम चाही कसको हुँँछ ता सुपेडियर रा इनफेडियर भेना काबा आये नुश्ता यो दुबई इनफेडियर ले सरीर यो मुठु बांदा तलो पार्ट बात लेऊच रो मुठु बांदा माथिलो पार्ट बात रसुपेडियर भेना काबा आले लेऊच रो अब कोरोनरी साइनस मा आए रख्ये भयो था दुबबई यहां बाटा आएको रगत पनी यहां गयरा जम्मा आउने भयो अब कोरोनरी साइनस बाटा रगत का जान्छा बनुस्ता मुटुक कुण चेंबर मा जान्छा राइट एट्रियम मा जान्छा वेरी गुद राइट एट्रियम मा जान्छा एको अब के राइट एट्रियम मा जान्छा तेस्प छाडी राइट एट्रियम मा जबः रगत भरिशाके पसादी बलोड का जान्छा जान्छा ? राइट एट्रियम अगलोर्ड भरिशा के पसाडी जरेडा का जान्छा? राइट भेंट्रिकल मा जान्छा सुजीता कुमारी यादर जितिक्छा का जाने हो तो राइट भेंट्रिकल मा जाने हो ललिता स्रेश्टा जितिक्छा एक? ओ ट्राइकास्पीड भल्व हुदे राइट एट्रियम बाटर रगत राइट वेंट्रिकल मा जान्षा क्यो हुदे तो यो ट्राइकास्पीड भल्व फुले रहे ट्राइकोस्पीड भल्ब फुल्चा अनि ब्लड कहा जान्चा दा राइट वेंट्रीकल मा जान्चा राइट वेंट्रीकल मा योटा भल्ब मैले बने को थीए कुन भल्ब हुँँचा यो राइट वेंट्रीकल मा अर्ध जांद्राकार सेमिलुनार भल्ब कुन बाल्ब होतायो राइट बेंट्रीकल मा रहेको बाल्ब कुन हो पल्मोनरी बाल्ब हो राइट बेंट्रीकल मा रहेको बाल्ब लाए पल्मोनरी बाल्ब भनिंच आई ना पल्मोनरी बाल्ब भनिंच ए ओके ठीक्चा पल्मोनरी बाल्ब भनिंच आउट बेंट्री कल मा जबरगत भर्ण छो अनि कुं भोल वुधाई लंग्श मा शुद्रग जान्छौ पल्मोनरी भोल भोदर कुं आट्री भायर जान्छौ पल्मोनरी भोल भाटकुं आटtså içर्यु भयर को उन्चर बन्नुसतर हो पल्मोनरी आट्री शुरूब है कोँछा ठीक छा एकदम राम्रो पल्मोनरी आट्री शुरूब है कोँछा एक राइट भेंट्रीकल बाट राशरी पल्मोनरी भल बाट योटा आट्री शुरूब है कोँछा जसको नान की होता पल्मोनरी आट्री रयो पल्मोनरी आट्री ले असुद्धर रगत लाई कहा ले जान्छा ता लंग्समा ले जान्छा पल्मोनरी आर्ट्रीले असुद्धर रगत लाई कहा ले जान्छा ता लंग्समा ले जान्छा अब लंग्समा जब रगत दान्छा अनि ते आकिये उन्छा ता अक्सीजन को साथ फेर उन्छा अक्सीज आमीले इक जेल गर्दाखेडी यातवा जब सांस फालनू हुँँछा नी तेत्ती बेला चाहिए कारवाणटा एक चैडनी स्किन छा रो अक्सीजन जुना आमी लिएको हुँँछा त्यो अक्सीजन चाहिए की हुँँछा त्यो ब्लड मा मिक्स्ट हुँँछा अब ओ डिफ्यूजान उँछा ला ठीक चाहिए एकदम राम रो बननू बाठ याँ आयरक की हुँँछा त्यो ब्लड की हुँँछा अक्सीजनेट ब्लड अब यो अक्सिजिनेटेड भायर को बलड कहा जान्छा ता लेफ ट्रियम मा जान्छा क्ये भायरा लेफ यो लंग्स बाटा सुध भायरा रगत क्ये भायरा मुटु मा जान्छा फेडि पल्मोनरी भेन भायरा हो लंग्स बाटा सुध रगत मुटु मा जान्छा क्ये भायरा जान्छा ता पल्मोनरी भाल भेन हो देई क्ये भायरा था पल्मोनरी भेन हो देई जान्छा ए बुजन्वायो पल्मोनरी भेन कहा गायरा खुल छा पल्मोनरी भेन कहा गायरा खुले को छा बंग्स दा लेफ्ट एट्रियममा गायरा खुले को छा बंग्स दा लेफ्ट एट्रियममा पल्मोनरी भेन ले सुध रगत लेफ्ट एट्रियममा लियरा गयो अब लेफ्ट एट्रियम बार्ट ब्लोड का जर्चता लेफ्ट भेंट्रिकल मा जर्चता लेफ्ट भेंट्रिकल मा जर्चता लेफ्ट भेंट्रिकल मा कुण भल्ब हुदै कुन भल्ब लेफ्ट रे ट्रियम बाता रगत लेफ्ट वेंत्रीकल मा जानचा कुन भल्ब हैरा बाईकस्पीड भल्ब अथवा माइट्रल भल्ब धन्सारा नेपाली जी ठीक छा मनिला जी बाईकस्पीड भल्ब हुदे ओके एकदम ढम्रो रविंद्र साही जी अब घो यह बैकस्पीट भलफ आज्ड शुदरलवat कां ने ओता left ventricle मा आजोüz अब da left ventricle भार्ट एता left ventricle मा जह न यह आज्ट भ弹 रहेको छा रा यो लेट भेंट्रीकल जबा कंट्राक्ट हुन्छा खुम्चिन छा त्यो बेलामा की उन्छा ता ब्लाड यो पलवार्शरी के बन्छा ब्लाड चाहिं सुद्धा रगा चाहिं एओटिक भाल्ब हुदाई कस ले ले जान्छा ता एओटिक भाल्ब आटा के खुले को उन्छा बन्छा बन्छा एओटिक भाल्ब लेता अब सुद्धा रगा चाहिं ले जान्छा क्ये भायरा ता एओटा भायरा हुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ अब बुजनु भाय कि भाय ना बनुस आब किलियर चाए अजेपनी बुजनु भाको चाहि नाकि क्या अव बनुस किलियर चाहिए किलियर नून चाहिए, किलियर चाहिए, यो पिक्चर चाहिए बनावनू पर चाहिए, किलियर चाहिए, अब तब आरले मा शोटली योटा कुडा सिखाई दीन चु, सिस्ठेमिक सर्कूलेसन के हो, सिस्ठेमिक सर्कूलेसन के हो, रब पलमोणरी सर्कूलेसन के हो, तब आरले बुजी सकनु भार चाहिए, यो पर चाहिए, मात्रे दपा अरले चाहेस माख्ये गरणू परछा तो हलका मात्रे दिमाग लगाँणू परछा. की काहां बाटा काहां रगत गएक हो. त्यों कुरात अरले भूजनू परछा. एग, सीस्टेमिक सर्कुलेशन माख्ये हुन्छा. रार को चाहें किये वंचा पल्मोन औरी सर्कुलेशन मा किये हुँँचा ज़स तपा अरले एक मिनाट में बुजनुँँचा एदा ला यह ता किलिया चाहे अब अब शिस्टेमिक सर्कुलेशन शिस्टेमिक सर्कुलेशन आईगा सिस्टेमिक सिस्टेमिक सर्कुलेशन ला ध्यान दियारा सुनुँचा सिस्टेमिक सर्कुलेशन भने को के हुँँचा भने तपा अरले चाहें लेफ्ट गेंट्रिकल Left ventricle ले क्ये गर्णे था? Blood like pump गर्णे था? कहना में? क्ये भाल भायरा? थो खुडा बनवा पर्यो ।… Left ventricle le blood pump गर्णे था? के भायरा भायरा जान चाता? ए ओर्टिक भायरा जान चाता? ए अर्टिक भाल्ब आटके शुरू भायको उन्छा ए और्टा शुरू भायको उन्छा आई ना ता यही पड़नु भातियों ते बारले ए अर्णु ता लेफ्ट भेंट्रिकल मा लेफ्ट भेंट्रिकल लेफ्ट ब्लोड के गड़े होता पॉम्प गड़े हो लेफ्ट भेंट्रिकल मा यहुटा भाल्ब थियो त्यो भाल्ब को नाम की होता लेफ्ट भेंट्रिकल मा यहुटा भाल्ब थियो निकुन भाल्ब थियो लेप्ट बेंट्रीकल मा दो खुण भलव हो मैट्रल भाल्व हो आई मैट्रल भाल्व थिए एवो ठीक भाल्व हो ठीक चा राजेस राजक जी के ओ मैट्रल भाल्व थिए लेफ्ट वेंट्रीकल मा कुन भाल्ब हुन्छा यो बाईकस्पीड भाल्ब हुन्छा नी कसरी जुकीनु बाग होता बायरु बेरी लेफ्ट वेंट्रीकल मा रहेको भाल्ब कुन भाल्ब हो लेफ्ट ए ट्रियम रो लेफ्ट वेंटरीकल को बिचको भल्ब लाई माईट्रल भल्ब बाँछा नि लेफ्ट वेंटरीकल मात युटा मात रे भल्ब थियो जसको नाम की होता है एओटिक भल्ब हो यही पुझन बाया अब आणुस लेफ्ट वेंट्रीकल खुम्चियो खुम्चिता खेडी ब्लोड का जानचा तकुन भल भर जानचा ए ओटिक भल भूदे का जानचा त ए ओटा मा जानचा ए ओटा बाट के उन्च ब्लोड ब्लोड थ्रू आउट दा बाटी बाटी टीशू आमरो शरीड को हरे शेल रा टीशू भीत्र चाई यो ब्लोड हरुके उन्चा त जाने गरता छा ए ना यही बाईल माईले बन्या देनी लेट वेंट्रीकल खुमचिन छा तेस पसाड़ी एओटिक भल भूदे रगत एओटा मा जानचा रा एओटा बाटा शरीड को सब्बाई सेल टीशू आरुमा सब्बाई पाट मा जाने गरता छा ए ना अब अल्ला शरीड को सब्बाई पाट मा रगत जाने भायो शरीड को सब्बाई पाट मा शुद्धा रगत गायो फेडी अशुद्धा रगत अरुपणी छा नी अशुद्धा रगत पणी बन चल्ला सुद्धा गायो तेस पसाड़ी किये उन्चा ता बलाड वेसल आरु जुन भेन उन्चा भेनस बलाड कलेक्षान मैं ले बने को दिया नी भेनस बलाड कलेक्षान भनना ले सुपेरियर र इन्फेरियर भेना कावा हरु बाटर रगत जान्चा नी फेरी अशुद्धा रगत हरु मुटु मा तेला है बन्चा केता भेन को बलाड हरु कलेक्ट हुन्चा रा भेन को बलाड अरू कलेक्ट भाय रा काया जानचाता सुपेरियर एंड इन्फेरियर भेना काभा इन्फेरियर भेना काभा जब भेनस बलाड कलेक्शन हुँचा ते स्पसाडी काहा गयो रा गता सुपेरियर रा इन्फेरियर भेना काभा मा गयो रा सुपेडियर रा इन्फेडियर भेना का भावाट काहा जान्छा रगत राइट एट्रियम मा जान्छा अत्मा आप जाई पनी तमा अरले लेखना सक्नु उन्छा सुपेडियर इन्फेडियर भेना का भावाट कोरोनरी साइनस मा तेस पसा रिराइटे ट्रियम मा यो कुड़ा आताप आरले पड़नू वाको छा की छाई ना हैर नुस्ता अगी मैले जुन चित्र बना आयको थिये तेस मा यो कुड़ा आरू आको थिये की थिये ना आयको थिये ना भनुस्ता ओ आयको थियो यहीं तो हो systemic circulation यहीं तो हो systemic circulation यहीं तो हो ले भासा को रुक्मा पनी लेखना सकनू उँछा बुझनू भायो भासा को रुक्मा यदी साथी अरूले लेखना चानू उँछा बने यहीं लेखनू वला सुनूस्त मा भंदी रहाचु तापारले, इंडीकेट गरनू वला लेखना सक्वनुछ तापारले सिस्टेमिक सर्कुलेशन भहने को जब लंक्स बाट सुधा भायर रगत लंक्स बाट सुधा भायर पल्मोनरी भेन कुन भेन हो देता? पल्मोनरी भेन हो देता जब लंक्स बाट रगत सुधा भायर लंक्स बाट ब्लोड सुधा भायर पल्मोनरी भेन हो देत्रियम मा जान्छ लेफ्ट बाट रगत लेफ्ट भेंट्रिकल मा जान्छ है ना? है नुस्ता? लंक्स मा रगत सुधा ब्लोड सुधा भायर अक्सिजिनेटेड भायर रगत कहा गयो देत्रियम मा गयो रग लेफ्ट अट्रियम बाट रगत बाइकस्पिद अथबा मैट्रल भाल्ब हुदाई रगत कहा गयो देत्रियम मा गयो का गयो देत्रिकल मा गयो राइट बेंट्रिकल मा यवटा भाल्ब हुँँछ जस्को नाम के होता एओर्टिक भाल्ब के नाम होता एओर्टिक भाल्ब जब लेफ्ट भेंट्रिकल कंट्राक्शन हुँचा खुमचीदा खेरी बलड एओर्टिक भाल्ब हुदाई एओर्टिक भाल्ब हुदाई रगत एओर्टा थुरू इवोट्टिक बहु बाटा रगत क्या ग़योता इवोटा थुरू शरीरको हरेक सेल टीसु हरू समख्ष पुगने करता छबलाड थुरू neglect body अल टीसु शपफिल टीसु हरुमा रगत इवोटा बाटा क्या पुग Culture अभा यो रगा धरुता सबबर्य यांग हरुमा पुगयो अभा यहां बाटdr रगा तससु धा रगा धरु पनी उन्ठाणी' आणि असु धा रगा धरु के बयोत अभा क्लेक्शन हुद्यि जान्छ तüne म oldest भे नरुलाद मक्लेक्शन गर्चां कलेक्शन गर्चां मुटू वंदा तलना पाठ पौंग बाठ सूपरियर भेना काबा अशुदर अर कलेक्सन बोई इनफेरियर रा सूपरियर भेना काबा बात कां छता मुटु मा जान छा रायट अट्रियम मा जान छा बुछनु भयो सिस्टेमिक सर्कुलेशन को बारेमा लेखना सकना उंचन ये शरी भासा मिला आए ये शरी भासा मिला आए की सकिन छाए सुनूस एकदम दियान दियारा सुनू आए लंग्स मा सुधत भयको रगत पल्मोनरी भेन हुदै लेख्ट एकरीकल मा जाँ ये लडेख्ट एकरीकल वल्व अज़व मात्रल वल्व हुदैй लेफ्ट व्यक्टल व्यक्याँ नलेफ्ट व्यक्याँ चैन साघगल vad wire व्यक्याँ जीं लेफ्याँ द्यागर्व हुदैज लेफ्टोरीक कई साड़ा तै ब्लोड किसु किस拜ए अधा भेन रा आर्ट्री को ब्लाड 重क्राई कांशने उन्छा बन्नुस्ता आर्ट्री रा भेनको ब्लाड अरु कां गारा सुझा दिल्डाक सुझा फिये वरी कुने साथ Comic- concept on a nustar आर्ट्री औ भेनस ब्लाड रर्ड गेट मीक्स्टाक सुरिक धिन कैपिलरी मा लीवर को साइनुसोईड मा वेरी गुड एकदम रामरो लीवर को साइनुसोईड मा आर्ट्रेडियल एंड भेनस बलाड गेर्ट मिक्स्ट इन लीवर लीवर को कुंठा होता साइनुसोईड मा आर्ट्रेड भेन को बलाड अरु कहा गवर मिक्स्ट हुन्छ लीवर को साइनुसोईड मा ते ही हो पोटल सर्कुलेशन ते सेलाई पोटल सर्कुलेशन बन्चा है लीवर मा गवर अरुण मिक्स्ट हुन्चा ते हापनी सर्कुलेशन वणच थेज़ पोर्फकुलेशन वलाँ चाहिते V内। साथ यारू पुन सर्कुलेशन वान्च आसला ये पोर्टल सर्कुलेशन वान्च लाँ ठीक्छा है पोर्टल सर्कुलेशन मान्च systemic systemic circulation ला ठिक छा systemic circulation बन्छा यास लाइक कुन circulation बन्छा तक systemic circulation है ना अबा तर लेखना सकनू उन्छा साथी अरले आई ना systemic circulation बन्छा अबा लेखना सकनू उन्छा anybody कुने साथी लाइ confusion छा अबा पनी बुझनू भाये ना बने मतलब केई बुझनू उन्णा अब यत्ती समा पनी बुझना सकनू भाये ना बने डारो छाई एकदाम किलियर छाओ केल्ला ठिक छाई left ventricle येशारी picture पार्णू उन्छा बने ठाके दिमाग माया छाई पिक्चर तमाले जब येशारी पार्णू उन्छा बने नी ठाके मेमोराइज उन्छा तमाया उन्छा कि left ventricle मा रगत आयो तेस पसादी एओटा मा गयो एओटिक भल मा गयो एओटिक भल उदे एओटा तुरू शरीर को संपुर्नांग मा जान्छा तेस पसादी फेडी बेन बाटा ब्लोड हरु कोलेक्शन हुन्छा र यो ब्लोड हरु फेडी मुटु मा जान्छा क्या भड़ शुपेडीयर र इन्फेडीयर बेना कावा हुदे मुटु को राइक एट्रियम मा जाने गर्दा छा येसा है लाए systemic circulation बनींछा यो बयो systemic circulation पिक्चर बनाया येसा राकनू वहला सजील हुँचाई तब अर्लेक बुछन अले र भासा मा पनी तब आपने लेकनू वहला बुछन भायनी आपूले भासा मिलाया र एक्चोटी लेखेड सबी जना साथी अरले ग्रूप मा पठाउन वहला ये अर्को छा pulmonary circulation pulmonary circulation pulmonary circulation pulmonary बने को के अता pulmonary बने को कल लाए बन्चा pulmonary heart लाए बन्चा की liver लाए बन्चा की lungs लाए बन्चा pulmonary बने को के lungs होता lungs मतलब lungs मा बलार जान्चा तथी कुड़ा बुछन वहला pulmonary circulation बने बितिके असुधा र गत लंग्स मा जान्चा सुधा हुना को लागी pulmonary circulation बन्चे बितिके दिमाग मा तेपा अरु काउन्चा पर्यो यो भायो आमरो मुट्टू pulmonary बने को लांग्सो बने को लांग्स लेट लांग्स है दा हेड़ी पनी एक चड़ी बुजनुस के बन्चा दिमाग मा आई राखे को छा एंसर एंसर आई राखे को छागी चाहिना दिमाग मा साथी अरु का वनुस्ता pulmonary circulation बन्चे बितिके लांग्स मा जान्चा लांग्समा असूध राखच आँच बने को मुटू मा की उँछत सब बंदा पहला राखत का अउच canım राईटल यम मा राईट यम मा अ तक हां राईट वेंट्रीकला आई ना तब राईट वेंट्रीकल कहां आयो तो रगत राइट वेंट्रीकल मा आयो ए राइट वेंट्रीकल बाटर रगत कुन भल्ब भायरा जान्छा अब भनुष राइट वेंट्रीकल बाटर रगत कुन भल्ब भायरा जान्छा भनुष ना लंक्स मा कुन भल्ब भायरा जान्छा comment गाट उसा pulmonary valve very good right ventricle मा कुण valve होंच very good pulmonary valve okay right ventricle बाट यो रगत कहा गायो था pulmonary pulmonary valve मा गायो pulmonary valve बाट यो शुरू बाएक्वा चा वनुसना यो के हो आट्री हो की भेन हो के हो दा right ventricle बाट pulmonary valve हुदै रगत कहा जान्च कुन आट्री बाएर pulmonary artery ठीक छा pulmonary artery artery मा गायो है दा क्यो भायो दा pulmonary artery artery मा गायो pulmonary artery आट्री बाएरा कहा जान्च रगत का गायो बानुस्ता का गायो दा pulmonary artery आट्री बाएरा कहा गायो दा लंग्समा गायो का गायो लंग्समा गायो न्ट अब लंग्समा क्यो हूंचा लंग्समा क्यो हूंचा फ्ला यो राइट धेंट्रीकल बाट कुण भल्ब हैरता पल्मोनरी भल्ब भैर पल्मोनरी भल्ब हुदै कुण आट्री बाटता पल्मोनरी आट्री बाटता रगत कहां गयोता लंग्समा गयो अब लॉंग्स मा की हुँचा रगा इक शेंज हुँचा नी मतलग डी अक्सिजीनेटेड ब्लड चेंज इन्टू चेंज टू अक्सिजीनेटेड यो लॉंग्स मा जब अशुद्ध रगा जान्छा अणि के उँचा तेहां रगात के उँचा ता साट फेर उँचा इन्टू रगात को के उँचा ता साट फेर भयो अब साट फेर भायरा बलाड के भायो ता डी अक्सिजिनेटेड बाटा रगत या डी अक्सिजिनेटेड बाटा रगत या डी अक्सिजिनेटेड आयो या बाटा के भायो सुद्धा भायो अब यो लंग्स मा जबा सुद्धा उंच रगत अनि के भायरा जांचा के भायरा जा किया भायरा पल्मोनारी भाल भायरा वेरी गूट एकदम राम रहे है एक छाड पल्मोनारी पल्मोनारी भेन भायरा यहां लेखने आवा पल्मोनारी भेन पल्मोनारी भेन ले रागत कहा लिया रादांशा तोर्याओ दल्यार लेट है पल्मोनारी भेन ले रागत कहां लिया रादांशा तुल्यामाल लेखने रादां सेल्स इस्टेमिक शर्कूलेशान मा यहां बाटा मले शुरू गरैं को थिय Massachusetts बाटा शुरू हुनछ शिस्टेमिक सर्कुलेशन यहँ बाटा के सुरू बाटा लेप्ट वेंट्रिकल बाटा यो यो जी अधिक बाल गुदै शरीर वरी रगत गयो यहां बाटा शुरू बायो सिस्टेमिक सर्कूलेशन रह यहां माटके सुरू भयो पल्मोनारी सर्कूलेशन येचा समझ माई राके को छकी छही ना हो चाथी अरू बुजी राकनू भाचा नी कि अजय पनी दिमाग खुले ना खुले ना दिमाग अजय पनी बुजन भाचा चाही ना खीके हो भन्नूस अजय पनी किलियर चा क्या कनफिजन चा किलियर चाही अब अतक किलियर भयाल चानी बुजा चाही लेखना सकनू उन्च अब सिस्टेमिक सर्कुलेशन रा पल्मोनरी सर्कुलेशन को बारे मा स्वोध्धियो बने अब यह अजलाई तपा अरगले भासा रगत रूपमा लेख़ीड़ीशन को बने अब यह सरी बननू हला राइट बंट्रीकल बाट अषुद्ध रगर राइट वेंट्रीकल बाट डी अक्सिजिनेटेड बलाड पल्मोनारी भाल्ब हुदै पल्मोनारी भाल्ब हुदै पल्मोनारी आट्री थ्रू लंग्समा जान्छ पर्मोनारी आट्री थ्रू कहा गयोता लंग्समा गयो र लंग्स मा रगत गई सके पशाड़ी, दी अक्सिजिनेटेड बलड के मा चेंज भयोता, अक्सिजिनेटेड मा चेंज भई सके पशाड़ी, पल्मोनरी भेन ले, पल्मोनरी भेन ले, सुद्ध रगत लाई, अक्सिजिनेटेड रगत लाई, लेफ्ट वेंट्रीकल मा लिये यहां बाट शुरू उन्छ सिस्टेमिक सर्कुलेशन यहां बाट शुरू उन्छ पल्मोनरी सर्कुलेशन भुजनु भायो यहां बाटः राइट भेंट्रिकल भाट लेथनो बाट शुरू बाट रा लेट बाट सिस्टेमिक शर्कुलेशन शुरू बाट हुज ऺुजनकி किलिये कंमनिकेबल दिजीज हरू बच्छा अरुमार देखा परने कोमन परकार को दिजीज हरू दिजीज ओरू हरू भरू ।कोन कुण चाता सबस्केबिबॉ एमोबिक डिसेंट्री, बैसिलरी डिसेंट्री, जी आडियासिस, गास्ट्रो इंटेराइटिस, मीजेल्स, चिकेन फोक्स, हैना, यह सरी तब आगली लेकना सागनूंचा मम्स, हैना, रुबेला, यो कुडा आरू भने को के होता, कोमन सर्वार हुआ घरू छा, हैता, बुजन अब क्वेशन मां, नेक्स्ट के खुडा स्वधेको छा, हैनुस्ता, हाउ विल यू मैनेज, अ, एक्यूट डाडिया, इन छिल्रेन, बच्चा, आरू मां, देखा पर ये, जुन, एक्यूट डाडिया, छा, तेसला, कसरी तब आरले, मैनेज गर्नूंचा ता, यो क्वेशन सोधेको छा, अब येसको बारे मात पारले, एक्यूट डाडिया, एक्यूट डाडिया भने को क्ये हो, सापी अरले कमेंट कारू सा, एक्यूट डाडिया भने को क्ये होता, जो पहला, बुजम तस पसारी उपसा, लेक्नू पर देन दब आरले, मात्री भुजनू अला, एक्यूट डाइडिया भने को सिंप्ली बुजदा के रिये, एक्यूट डाइडिया भने को डाइडिया डाइडिया लेस दन फोर्टीन देज, डाइडिया को पाखाला को यदी अब धी, चौदा दिन भन्दा यदी कम छ भने, त्यसलाई आमी के भन्छो त एक्यूट डाइडिया भन्छों, हाई न, त्यसलाई के भन्छा त एक्यूट डाइडिया भन्छों, चौदा दिन भन्दा कम छ भने, किलियार चा? अब तब अरलेस मां क्ये वने को छ वने कसरी म्यानेज गरने म्यानेज कसरी गरने तो यह क्यों डैडिया आए अब नेपाल मां एर्म मुण चा वने डैडिया को कारण ले धेरे बच्छा आरुको मृत्त्यू भईराखे को हुन्छ तेस कारण ले यो योटा प्रमुक डिजीज पनी हो बच्छा आरूमा देखा परने Management of Acute Diaries in Children are given below आईगा एक्यूट डैडिया को उपचार बच्चा आरूमा वेवस्थापन तल दीएको छा भन्ने तब अर्ले शरी लेक दुनूँ आला तेस पसाड़ी अब हामीले जब एक्यूट डैडिया को उपचार गर्छो भने तेस को लागी तब आगले चाहीं डैडिया को उपचार जईले पनी गर्दा खेडी पलान ए पलान बी रब पलान सी अनुशार गर्ने उँँचा ए तीरोडा पलान हुँचा तब आगले बुझनू भावला तीरोडा पलान हुँचा पलान ए पलान बी रब पलान सी है नुधा पलान ए को सको लागी उँचा भनूस्ता पलान ए को सको लागी अपना हिँचा तो No dehydration को लागी, एए, ठीक्चा, अब चाइल्ड मा, डाडिया को management गर्दा, dehydration, अनुशार, treatment plan, treatment plan, अपनावनु पर्छ, एए, एकोडिंग टू, dehydration, dehydration को आधार मा हामिले के गर्छो तो, treatment plan एशको लागी ल्याउचो, ए, र, डाडिया को उपचार गर्दा खेरी जयले पनी, जुन treatment plan अरूच, त्यो treatment plan, dehydration जमा कती परकार को हुँँच, तीन परकार को हुँँच, यवटा हुँच, no dehydration, यदि बच्चा लाइट dehydration भये को छाई न, अब बच्चा आरला यदि 14 दिन सम्म, 14 दिन को भित्र, यदि दार्या भये को छा, बच्चा लाइट dehydration भये को छाई न, त्यो कुडा हामिला एक दम प्राच्मित्या रूप माच्चे गर्णू पर्छा, त्याई भड़ा, no dehydration को केस लाइट के गर्णू पर्छा, त्रीट्मेंट, पलाण, ए, दिनू पर्छा, अब ट्रीट्मेंट पलाण, ए मा के गर्णू पर्णे हुँचा भणे, no dehydration का भच्चा अरले पर्णी आमिले के गर्णू पर्छा तो, ORS दिनू पर्छा, ए, के दिनू पर्छा तो, ORS, तब आरले होम मेड रूप मा पर्णी पर्णा हुँचा, होम मेड रूप मा पर्णा शकिन छ, अत्मा होम थेरापी, एस तो बिरामी अरलाए, no dehydration भएको बच्चा अरलाए, होम थेरापी दिने, होम थेरापी दिने, होम थेरापी मा अब, यदि स्थानो बच्चा छा भणे त्यसलाए, क्ये गर्णे ता, continuous breast feeding गराईड आखनू पर्छा, continuous breast feeding गराईड आखनू पर्णे हुँचा, ताकि त्यो बच्चा मा चाहें क्ये न होस, तो dehydration डेवलाप न होस, no dehydration बाट, से के बन्छा, सोम मन्न जावस भनेडा, आमी plan A गर्छा, त्यो बच्चा आरलाई, treatment plan A दिदाखेडी क्ये गर्णू पर्छा, ता, ORS परी दिनू पर्छा की, पर्छा है, ORS supplement गर्णू पर्छा, ORS supplement नहींता, ORS supplement चाहें त्यो बच्चा लेक्ये गर्णे ता, जीबन जल चाहें क्वाँनू पर्णे हुच्छा है, ता, बुझनू भायो, तेशेगारी हाओ, अजये अब क्ये गर्णा चक्नू उन्चर भाने तपर्णा आछले, इस मा आजये अब क्ये गर्णा सकत्यो भाने, बच्चा लाई लो, उसको जुन्आ, उन्चर तれष लाए, हाईजीन मेंटेन को बारे मां हाईजीन मेंटेन गरना को लागी सताला दीनुपर्ष निरम्त रूप मां ब्रेश फिडिंग गराई डाकना वरनुपर्ष तौर्ण आतवा हो मेड ओर्यास हो मेड ओर्यास दिनु पर्छा हो मेड ओर्यास मा क्ये हुँँच तो 20 गराम चाही सुगर हुँच र 5 गराम क्ये हुँच तो 60 हुणे गर्द छा केसे गड़ी यस तो बच्चा आगलाई डारिया लागने वितिके बच्चा लाई क्ये गर्णू पर्छा तो जिंक सप्लिमेंटेशन दिनु पर्णे हुँच जिंक दिनु पर्णे हुँच जिंक सप्लिमेंटेशन मा जीरो देखी 2 महिनास मा को बच्चा लाई कंट्रा इंड दिना मिल्दाइना, तुई देखी 6 महिना सम्मक्को बचालाई, क्ये गर्नु परचा, ता 10Mg, OD, 4, 10 to 14 days, है ता 6 देखी 69 महिना सम्मक्को बचालाई, 20Mg, OD, 4, 10 to 14 days, गरेरा, नोर दिहाइड्रेशन मा एस री तपार ले उपचार गर्नु पर्चा है, ये सब भुजी रागनु भाचानी साथ यअरले, नोर दिहाइड्रेशन मा क्ये हुन जँने, बच्छा खासे तेस्तो साइन सिम्टम अरू हुदेईन, बच्छा लाई खासे तेस्तो असर परेको हु पर्छा चाहे त्यो नो डिहाइड्रेशन होस या तर डिहाइड्रेशन होस त्यास बाटकी फड़क परे ना त्यो बचाले अनिवार्य रुपमा जीवन जल रज जिंक चक्की दिने परने उन्चा ए बुझनु भाय नि अब शानुब बच्चा छा भने त्यसला एक कंट्यू बचालाइ जोलीलो खाने कुरा हरू दिनु पर्छा बचालाइ क्या गरनु पर्यो था जोलीलो खाने कुरा हरू चाएड दिनु पर्छा एदा। यो कोईशन अरु सभ दाकेटी 10 मार्क मा प्रायस को दी राउण ऐ बैनेजमेंट एशको अली लामो उँछे वरच्याई 10 मार्क मा प्रायस को दी राउण ди केश अधियर लेख सभनी उँछ no dehydration मा no dehydration को लागी कुन ट्रीटमेंट पलान होता पलान A उना नो डियाखेटरेशन का बच्चा अरुको लागे कुन ट्रीट्मेंट प्लान हुंच था प्लान ए हुंच रहा क्यों बच्चा अरलाइक क्ये गरनू परचे हूम थेरापी दिनू परने हुंच हूम थेरापी बनाले घराईसी रुपमा थाango om ad ors बनाएरे जो लिलो खाने कुडा हारू, है ना? पुशनु भायो, एसरी चाहिए तब आरले म्यानेज गरनु अला औरको त्यो बच्चा लाइके गरनु पर्छा तो continuous रुप मां breastfeeding गराऊनु पर्छा किना भने, आमा को milk मां के उन्छा ता पानी को मात्रा धेरे उन्छा ते बड़ा breastfeeding निरंत रुप मां गराऊनु पर्छा औरको ORS supplement गरनु पर्णे हुँछ तेसे गरी आमारा बच्चा ले दुपईले हाईजिन मेंटेन, बच्चा ले बाराम-बार मुख मां हाथ नी राखे को हुँँछ हाईजिन मेंटेन गरने कुरा आरू हो मेदो ORS मां 20 गराम शुगर र 5 गराम चाहिं चाल जुने गर्द छारू और कत्यों बच्चा ले हाविले जिंक परी दिनू पर्छा तो 0-2 मैना को बच्चा ले जिंक दिनू देन 2-6 मैना को बच्चा ले 10 mg दिने, दिनको एक पटक दिने कते दिन सम्हा दिने तो 10-4 दिन सम्हा मिनिमाम 10 दिन दिने पर्षा त्यो बच्चा ले 10 ओडा चक्की दिने पर्षा नी बच्चा ले 6-69 मैना को बच्चा ले 20 mg OD 10 to 14 days रब बच्चा लाई जोलीलो खाने कुरा आरू खान चाहीं आमालाई सला दिनु पर छा बुच्चनु भयो लेखन सकनु उन्चा जाति अरले अबा लेखन सकनु उन्चा की नाई के छा समझ माई राखे को छागी छाई नाई वन्नुस लेखन सकनु उन्चा इ डाइरिया को management भन्ने भिती का your no dehydration, dehydration रशिवियर dehydration तीन ओडा मा classification गर्ण उप्चार गर्णु अलाई ता आई रहे छा अरू अरू साति लाखे चाही राखे को छाई नागी क्या हो कमेंटे गर्णु उन्ना लेखना माँ बिजी उन्नु छा भीमल साइज इचाच ठीक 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 बुझनु पड़े वे अब आउनु स्वाम dehydration क्या रूस जशरी तपा अरले no dehydration मा लेखनु भयो आई ना ते शरी नहीं त्यो कुड़ा आरू पनी जशरी no dehydration मा जे जे कुड़ा आरू आये को छा नी no dehydration मा जे जे कुड़ा आरू आये को छा no dehydration management पलास अब अरूस है no dehydration मा जे जे जिंक दिनु भयो आरको continuous breast feeding आये को पुड़ा गर्नु भयो एसे गरी आरको बनेको बच्चा लाइचाई धोलीलो खाने कुड़ा आरू दिनु पर्चा hygiene maintain गर्ने है no यो कुड़ा आरू आयेस मा राकने पर्चा ORSD ने है no यो सबबे कुड़ा आरू आयेस मा include गर्नु पर्चा swarm dehydration मा पनी गर्नु पर्चा है साथ साथ है येस मा की हुँचात treatment plan B येस मा कुण treatment plan हुँचाता swarm dehydration को लागी treatment plan की होता plan B हो रा plan B मा की हुँचा बने swarm dehydration का बच्चा आरू लाए ORSD ने म्यानेज गर्नु पर्णे हुँचा है रा ORSD को की हुँचाता 25 यामियल और केजी बड़ी वेड हैता ORSD लेननाई swarm dehydration माथी को जुन कुड़ा आरू जिंक तेसे गाड़ी जोलीलो कुड़ा आरू और को भनेको तक आरले जुन ठब कुड़ा आरू गर्नु भातियानी हाइजिन मेंटेन गर्ने, ब्रेस्पीडिंग गराउने त्योता गर्ने परचेस माँ साथ साथ माँ प्लान बी को उपचार की होता यो हो ORSD oral dehydration साब चाहिं के गर्नु परचा 55 ml परचे जस्ते 10 kg को बचा चा बने 55 इन्टु 10 kg मतलग, 750 ml त्यों बचा लाई ORSD के गर्नु परचा 24 घंटा माँ चाहिं क्वाणु परचा विदिन 24 आवर्स 24 घंटा भित्रमाद त्यों बचा लाई के गर्नु परचा त यो 750 ml जीवन जल चाहिं क्वाणु परचा यो भयो प्लान B बुझनु भायो येसले आनुकुन प्लान भांचो ता प्लान भी भांचों रब मैले यार जासरी तप आरले नो डियाद्रेशन मैनेजमेंट पलास जासरी लेखे को छुनी तेसरी तप आर न लेखनु अला बुझनु भाय नी तप आरले तेसरी न लेखनु त्यों सब आ खुड़ा आर जो लीलो खुड़ा आरु चाहिं दीनु पर छा तेसे घड़ीयार को वने को प्रेस फिरिंग गराओनु पर छा यो खुड़ा आर तप आरले लेखनु पर छा है ये लेखनु भास एक जना साथ हीले ओके बुझनु भाय किलियार चाहिं ओके अबाचा ट्रीट्मेंट प्लान सी अध्मा सिवियर दिहाइडरेशन अबाच सिवियर दिहाइडरेशन सिवियर दिहाइडरेशन का बच्चा अध्लैक्य गर्नु पर छाता सिवियर दिहाइडरेशन का बच्चा अध्लैक्य गर्नु पर छाता नो डिहाइडरेशन रा सोम डिहाइडरेशन मा जुन जिंक, ORS ऐना ओरली रुपमा दि राखनु पर छा सिवियर दिहाइडरेशन का बच्चा अध्लैक्य गर्नु पर छाता सिवियर गर्नु पर छाता की त्यों बेलामाद इम्निटी कंजोर भाईशन के को उन्चनी बचा लाई ते बार विटामिन ए दिने छो देखी बार मैना को बच्चा लाई एक लाक दिने एक लाक आयू दिने रा बार देखी उन्चत मैना को बच्चा लाई दुई लाक आयू दिनु पर छा यो बिजामिने तेसे गाड़ी एसमा पलान ए पलास पलान बी को उप्चार पनी समावेस गर्नु पर छा रा एसको लागी सिवियर दियाइड्रेशन को लागी ट्रीटमेंट पलान सी अपनावनु पर छा एदा एसको लागी आमी लेके गर्नु पर छा ता सिवियर दियाइड्रेशन को बच्चा लाई ट्रीटमेंट पलान सी बाट उप्चार गर्नु पर ने उन्च है रा हो एसको choice of fluid choice of fluid के उन्छा था आरियल उन्छा आरियल उन्छा यह ठीक छा आरियल उन्छा कसरी दिन्यत्प हंड्रेड याम याल पर केजी बड़िवेट विदिन्ट शिक्स आवर्स है यह एसमा के गरनू पर्चा था 100 याम याल पर केजी बड़िवेट विदिन्ट शिक्स आवर्स मा योँ ट्रीट्मेंट प्लान चाहीं तबारले अपनावनू पर्चा है बुशनु भायो यो treatment plan त्यो बेलामा चाहीं त्यों तॉपणले, अपनाऊ मुपर्णया हुँँछा येसमा येवटा डाइग्राम थोडि येसमा बुझुन होला येवटा डाइग्राम पनछ्मा येशमा treatment plan c मा के हुँछा दुई बहाग मा बादेको छा शुरुक पटक रहंतिम पटक यो जुन 6 घंटा छनी यो 6 घंटा लाइद दी भाणमा बाड़े को छा पहिलो ए घंटा र बाकिको जुन 5 घंटा हुन्छ त्यो तेसरी गरेड़ा क्लासिफाइ गरेको छा यह समा एज गुरूप यहरूश एज गुरूप परस्ट अतबा विदिन विदिन वन आवर्स रारको उन्छ विदिन पाइव आवर्स अतबा पहिलो पटक पनी तबा यहले बनमा सकना हुन्छ हुन्छ पहिलो पटक मतला पहिलो एग घंटामा तेस पसाडी वनेको अंतिमको पाच घंटामा एज शरी पनी तबा अरले क्लासिफाइ गरना सकना हुन्छ अब एक माइना मुनि एजर एक बर्स मुनिको बच्च र एक बर्स देखिलिए र पाच बर्स सम्वको बच्च ठीक्च लेस देन बारा मंथ र बारा देखिए उन्छ अठ मनी cbamcii मा 5 बर्स मुनिको बर्चाले जयले महिना मा जाना हुन्व बर्च है cbamcii मा 5 बर्स मुनिको बर्चाले के गर नुपर्णे उन्छ पेलै वर्ष मा लेकना मिल देन युवली यह लेकना सब्सक्के मिल